गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम इलेवेंथ क्लास की इंडियन ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर फाइव पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है प्राकृतिक वनस्पति, नेचुरल वेजिटेशन। ये चैप्टर बहुत ही शानदार है और यहाँ से भी प्रतिवर्ष IAS prelims exam में एक दो क्वेश्चन आए हैं। हाल ही में जो एग्जाम लगी है C D S, C A P F, N D A, उन एग्जामों में भी यहाँ से मैंने क्वेश्चन देखे हैं। हम बात करेंगे किस प्रकार के प्री में क्वेश्चन आ सकते हैं और मेंस में किस प्रकार के यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। सबसे पहले यदि आप इस चैनल पर या इस वीडियो को देख रहे हो तो मेरा ये मानना है कि आप सिक्स से लेकर ट्वेल्थ इलेवन तक एनसीईआरटी या ट्वेल्थ तक जो एनसीईआरटी है वो पूरी पढ़ना। और मैंने पहले ही लेसन बना दिए हैं सिक्स से लेकर अभी जैसे इलेवन चल रही है तो पूरे कंटिन्यू मैंने वीडियो बनाए हैं और इनके जो नोट्स हैं हमारे telegram channel study I with Dharmendra jakhar पर मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो पसंद आ रही है तो उनको लाइक शेयर करते रहना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वनस्पति वाले वेले वैसे भी है ना चैप्टर पहले हमने पढ़े हैं, एट्थ नाइन्थ की एनसीईआरटी में पढ़े हैं, दोबारा इनका लगभग रिपीटेशन ही होता है। तो यदि भारत में वनों की बात की जाए तो कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? विशेषकर पांच प्रकार के वन है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन और अर्धसदाबहार वन। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन जिनको मानसूनी वन भी बोलते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आए हैं क्योंकि भारत में सर्वाधिक वन यही है। शायद ये, ये क्वेश्चन हाल ही में आया है, उस एग्जाम की बात कर रहा था अभी C D S N D A की, वहाँ पे ये क्वेश्चन आया है। उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन या मरुस्थलीय वन, पर्वतीय वन और वेलांचली व अनूप वन। तो इस, इस तरह से क्या है, पांच प्रकार के वन है। तो सबसे पहले यदि हम बात करें, आपको मैंने कल बताया था, जैसे हम चैप्टर पढ़ा, चैप्टर पढ़े थे पहले, कौन सा वाला, जो भारत की वर्षा प्रारूप वाला चैप्टर है, तो आपको याद होगा। तो मैंने एक बार मैं यहाँ पे भारत का एक जल्दी से मैप बना के आपको बताता हूँ, ठीक है। जब वर्षा प्रारूप वाला ये मैप पढ़ रहे तो मैंने बताया कि यदि आपको वर्षा प्रारूप याद है ना तो आप क्या कर सकते हो, वनस्पति भी पढ़ सकते हो। एक बार ऐसे टूटा फूटा मैप बनाए, ठीक है। तो देखो इस मैप में हमने पढ़ा था सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पे, पश्चिमी घाट पे 400 सेंटीमीटर, यहाँ पे 400 सेंटीमीटर, 200 से 400 सेंटीमीटर, अंडमान निकोबार 200 से 400 सेंटीमीटर। जब वर्षा यहाँ पे 200 से 400 सेंटीमीटर है तो वनस्पति भी कौन सी होगी, सदाबहार वनस्पति होगी। और फिर 100 सेंटीमीटर रेखा यहाँ से 100 सेंटीमीटर रेखा, यहाँ पे 100 सेंटीमीटर रेखा और यहाँ से 100 सेंटीमीटर रेखा, ये 100 सेंटीमीटर रेखा है। तो यहाँ पे प्लस कर देना, यहाँ पे माइनस कर देना, यानी इधर जाओगे तो वर्षा बढ़ेगी, इधर आओगे तो वर्षा कम होगी, ठीक है। तो सदाबहार वन जब सर्वाधिक वर्षा कहाँ पे, नॉर्थ ईस्ट में और पश्चिमी घाट में और अंडमान निकोबार में, तो सदाबहार वनस्पति यहाँ पे मिलेगी। बाद में है अर्धसदाबहार वन, अर्धसदाबहार वन मिलेगी इसके पास में, सदाबहार वनों के पास में मिलेगी अर्धसदाबहार वन, जहाँ 100 से 200 के बीच में। और फिर सबसे सर्वाधिक ज़्यादा वनस्पति कहाँ पे मिलेगी, जो मध्य भारत में और यहाँ पे फैली हुई है, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन और मानसूनी वन, वो सर्वाधिक यहाँ मिलेगी। तो यदि आपको ना वर्षा मैप याद है तो वनस्पति मैप भी बहुत ही, बहुत ही ईजी से आप कर सकते हो। और मेंस के एग्जाम में यदि ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो इंडिया का मैप बनाओ और उसके अंदर आप दर्शाओ। तो सबसे पहले जैसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन और अर्धसदाबहार वन, तो ये कहाँ पाए जाएंगे? पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल पर, उत्तरी पूर्वी पहाड़ियाँ, अंडमान निकोबार। उष्ण आर्द्र प्रदेश है, यानी यहाँ पे वर्षा बहुत ज़्यादा है। वर्षा कितनी है? 200 सेंटीमीटर से अधिक है। औसत तापमान की बात करें तो 22 डिग्री सेल्सियस है। देखो क्वेश्चन किस टाइप से आएगा, क्वेश्चन इस प्रकार आ सकता है कि ये जितनी भी विशेषता दे रखी है ना, ये आपको स्टेटमेंट में देंगे और पूछेंगे ये कौन सी वनस्पति की विशेषताएं हैं, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। प्री में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, मेंस में ऐसा क्वेश्चन यहाँ से नहीं आएगा, ठीक है। तो ये विशेषता आपको याद रखनी है, बहुत आसान है, रट्टा नहीं मारना। यदि आप मेरे चैप्टर लगातार देख रहे हो तो मैंने वैसे भी लॉजिकल वे में आपको सिखाया है, न कि रट्टा मारने की प्रवृत्ति नहीं सिखाई, कभी भी नहीं सिखाई है, तो आप इनको देखना। तो पश्चिमी घाट उष्ण आर्द्र प्रदेश हो गया, औसत वार्षिक तापमान कितना है? 22 डिग्री सेल्सियस है। सघन वन है क्योंकि इनकी कैनोपी बहुत ज़्यादा है। क्यों है कैनोपी? कैनोपी के ऊपर वाला जो है ना, वितान जिसको बोलते हैं, कि पेड़ ऊपर लंबाई में क्या है, ऊंचे बढ़ते चले जाते हैं, क्योंकि इनमें कंपटीशन होता है, सूर्य का प्रकाश प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है, तो उनकी लंबाई कंपटीशन में एक दूसरे से बढ़ती चली जाती है। तो सघन वन है, वृक्षों की लंबाई 60 मीटर से ज़्यादा है। सदाबहार वन है, पत्तियां, सदाबहार वनों का ये भी लॉजिक एक क्वेश्चन आया है कि क्या सदाबहार वन कभी पत्तियां नहीं गिराते हैं? दोस्तों बहुत सारे दोस्तों को नहीं पता है कि सदाबहार वन पत्तियां, ऐसा सोचते हैं कि सदाबहार वन कभी पत्तियां गिराते नहीं है, जबकि ऐसा नहीं है। सदाबहार वन पत्तियां सब गिराते हैं, लेकिन इनका टाइमिंग अलग अलग होती है, इसलिए वो हमेशा हरे नजर आते हैं, ठीक है, याद रखना इस बात को। यहाँ पे मुख्य पेड़ कौन से हैं ये भी आ सकते हैं, रोजवुड, महोगनी, एनी, एबोनी, ये किस मतलब टाइप के वन है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, ठीक है, इसको याद रखना है। और भारत में, भारत के नक्शे पर भी देख लेंगे कहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। अर्ध सदाबहार यानी इसके बगल वाले क्षेत्र, यानी जब 200 सेंटीमीटर पर ये हो रहा है तो जैसे हम 200 सेंटीमीटर से कम होने लगेंगे, जहाँ पे वर्षा कम होने लगेगी, वहाँ पे किस टाइप के वन होंगे? अर्ध सदाबहार, यानी आधे सदाबहार आधे और टाइप के होंगे, ठीक है। सदाबहार वनों के आसपास होंगे। वृक्ष कौन से? साइडर, होलक, केल, हो सकता है ऐसे नाम आ जाए कहीं। और ये गढ़वाल कुमायूं हिमालय की तरफ है कि यहाँ पे जैसे इसमें अंग्रेजों के द्वारा जो ओक वन है, वहाँ के स्थानीय वन थे, ओक वन स्थानीय वन थे, इनके स्थान पर क्या किया गया था? चीड़ के वृक्षों को बढ़ावा दिया था। चीड़ के वृक्ष आज, आज ये हमारे लिए संकट बन रहा है, चीड़ का वृक्ष। आपने देखा होगा हिमालय के अंदर दावानल की घटनाएं बहुत ज़्यादा होती है, तो दावानल की घटनाएं ज़्यादा होती है उसका कारण एक चीड़ का वृक्ष है, क्योंकि प्रकृति ने तो यहाँ पे ओक के वन दिए थे, उसके कारण ओक के, ओक का वन यहाँ की पारितंत्र के अनुकूल था, लेकिन अंग्रेजों ने अपने स्वार्थों के लिए चीड़ के वृक्षों को बढ़ावा दिया, जो आज कहीं ना कहीं दावानल के लिए जिम्मेदार है। तो ऐसे कुछ ना सकते हैं, उसमें आप ये लॉजिक बता सकते हो। आगे यदि बात करें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती जो वन है भारत में सर्वाधिक पाए जाते हैं, याद रखना ये क्वेश्चन आया था कि भारत में सर्वाधिक वन कौन से पाए जाते हैं, तो ये मानसूनी वन है जो कि अपनी पत्तियां गिराते हैं, ठीक है, ग्रीष्म काल से पहले अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। वर्षा 70 से 200 सेंटीमीटर, ठीक है, वर्षा 70 से 200 सेंटीमीटर है।
तो इस इसमें भी दो टाइप के वन है। दो टाइप के कौन से वन है? मानसूनी वनों को भी दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो आर्द्र, मतलब आर्द्र कौन से? सौ से दो सौ सेंटीमीटर वाले, जहाँ पे वर्षा थोड़ी ज़्यादा है। एक है शुष्क, ठीक है, दो टाइप के हैं। तो यदि आर्द्र की बात करें तो ये दो सौ से सौ से दो सौ सेंटीमीटर में उत्तरी पूर्वी राज्यों, हिमालय गिरिपथ, पश्चिमी घाट, पूर्वी ढाल पे पाए जाते हैं। वनों के टाइप किस प्रकार के यहाँ पे किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं? यहाँ पे वृक्ष पाए जाते हैं साल, सांगवान, शीशम, कुर्रा, महुआ, आंवला, सेमल, कुसुम, चंदन, इस टाइप के वन यहाँ पे पाए जाते हैं। और वही बात करें शुष्क वनों की बात करें तो इसमें वर्षा है सत्तर से सौ सेंटीमीटर। मध्य प्रायद्वीप, यूपी, बिहार, मध्य भारत में भी पाए जाते हैं। तेंदू, पलास, अमलतास, बेल, खेर और अक्सलवुड यहाँ के प्रमुख पादप हैं, पेड़ पौधे। तो इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे? कोई भी पेड़ पौधा का नाम देखिए या विशेषता देखिए पूछ लेंगे ये किस टाइप के वन है, कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा ये आपको मैंने बताया कई बार सूचना साझा की है कि मतलब यदि आपको कोई भी नोट्स पुस्तक वगैरह मंगानी हो, घर बैठे मंगानी हो और बहुत ही मतलब एक जेन्युइन व्यक्ति से मंगवानी हो, ठीक है, तो आप यहाँ पे इनको कॉल कर सकते हो। ये कॉन्टैक्ट डिटेल इनकी, इनसे डिटेल नो की यदि हम बात करें तो ये वन कौन से हैं? देखो यदि मैप में आपने देखा कि जैसे एक बार मैप बनाता हूँ दोबारा से, जल्दी से फास्ट मैप बनाता हूँ, ये मैप बनाया हमने, तो ये हमने देखा कि यहाँ पे सर्वाधिक मतलब वर्षा है तो सर्वाधिक वन कौन से है? सदाबहार वन है। फिर किस टाइप के वन है? अर्ध सदाबहार वन है। तो जैसे जैसे हम यहाँ इस पश्चिमी भारत में गुजरात, राजस्थान इसमें जाते हैं तो वर्षा की मात्रा कितनी होती है? पचास सेंटीमीटर से कम होने लगती है। तो यहाँ पर वन किस टाइप के होंगे? मरुस्थली पादप होंगे, मरुद्वीप पादप बोलते हैं। जहाँ पे आज जहाँ पे मैं रहता हूँ, मैं राजस्थान के सीकर जिले में रहता हूँ, अरावली के पश्चिम में, जहाँ से डेजर्ट शुरू होता है ना, वहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे जो वन है ना, यही वन है, मतलब प्रैक्टिकल वे में आपको जानकारी देता हूँ। उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन है। और आप मेरी वीडियो में आप जो बैकग्राउंड में जो पेड़ पौधे देखते हो ना, जितने भी खेजड़ी, बबूल है ना, ये खेजड़ी हमारे जैसे खेजड़ी हमारा सबसे प्रमुख वृक्ष है राजस्थान का, आप जानते हो। वैसे भी खेजड़ी क्या है? राज्य वृक्ष है, ठीक है। तो खेजड़ी जो है ये मरुद्भिद पादप का बेस्ट एग्जाम्पल है। और इसका लॉजिक है, मरुद्भिद पादप आप जानते हो पानी की हमारे यहाँ कमी है, पचास सेंटीमीटर से कम वर्षा है। तो जो जैसे खेजड़ी का वृक्ष है ना, आप एग्जाम्पल देखना, खेजड़ी का वृक्ष है उसकी जड़ें जो है ना बहुत ज़्यादा गहरी पे जाएगी, क्योंकि पानी की तलाश में ये क्या है, पचास से साठ मीटर नीचे चली जाती है, ठीक है, पचास से साठ मीटर खेजड़ी, बबूल इनकी जड़ें। और इनकी जो पत्तियाँ होती है, इनकी जो पत्तियाँ होती है क्या होती है, छोटी होती है, बिल्कुल छोटी छोटी पत्तियाँ होती है, ठीक है, जो हम पशुओं के चारा के रूप में काम में लेते हैं इनको। इनको जब इनकी जब कटाई की जाती है तो इनकी जो पत्तियाँ होती है, यहाँ पे राजस्थान में जो ऊँट है, बकरियाँ हैं, भेड़ है, वो इनको बहुत लाइक करती है, बहुत ज़्यादा पसंद करती है इनको भोजन के रूप में। तो ये पत्तियाँ काम आती है। तो पत्तियाँ कैसी होगी, छोटी पत्तियाँ होगी। और कुछ पेड़ पौधे तो हमारे यहाँ ऐसे हैं, जैसे बबूल है, बबूल की कुछ पत्तियाँ किस में तब्दील हो गई, कांटों में तब्दील हो गई, लंबी लंबी उनके कांटे होंगे, जैसे नागफनी है। तो ये ये किस टाइप के पौधे हैं, ये मरुद्भिद पादप है। ऐसा क्यों हुआ? वाष्पीकरण बचाने के लिए। जब इनके तने की बात करेंगे ना, जैसे खेजड़ी है, खेजड़ी के तने की बात करेंगे तो तने पर छाल बहुत मोटी होगी ताकि तने का भी वाष्पीकरण नहीं हो पाए, ठीक है। और पत्तियां मतलब आप जानते हो छोटी पत्तियां या कांटों में रूपांतरित हो जाती है। तो ऐसे लॉजिक पढ़ा करो। और ऐसे ही क्वेश्चन यूपीएससी प्री में आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो अभी हम बात कर रहे हैं वैसे।
ठीक है, उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन, तो वर्षा कितनी है, पचास सेंटीमीटर से कम है। ठीक है, घास व झाड़ियाँ यहाँ पे पाई जाती है। दक्षिण पश्चिम पंजाब है, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, एमपी। वृक्ष कौन से हैं? बबूल, खैर, खजूर, नीम, खेजड़ी, पलास। तो अभी हमने बात की, मैंने दो प्रमुख एग्जाम्पल दिए। हमारे जो खेत हैं उसमें खेजड़ी के सबसे ज़्यादा वृक्ष मिलेंगे, मतलब 99% खेजड़ी के पादप मिलेंगे। बाद में बबूल यहाँ पे खूब है, बेर तो खूब है, बेर की जो झाड़ियाँ हैं ना वो खूब मिलेगी यहाँ पे। खजूर तो हमारे यहाँ नहीं होता है, खजूर तो यहाँ पे होता है, अपन जानते हो मध्य एशिया जो है। लेकिन आजकल खजूर ऐसा ठीक है क्योंकि इन्वायरमेंट तो खजूर जैसा है ना, तो आजकल एक प्रोजेक्ट चल रहा है, एक राजस्थान के अंदर एक प्रोजेक्ट चल रहा है इजराइल का, इजराइल सरकार का सहयोग है उसमें, इजराइल। तो मेंस के एग्जाम ऐसे कभी एग्रीकल्चर वाले में एग्जाम्पल दे सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इजराइल की सहायता से खजूर के पेड़ लगाए जा रहे हैं ताकि किसानों की आमदनी या उनकी आजीविका है उनको बढ़ाई जा सके। तो जैसलमेर, बाड़मेर, हमारे यहाँ आसपास में भी खजूर के पेड़ आजकल लगने लगे। और जो बेर है वो भी जैसे अपने बेर है, इसमें भी इजराइल के आजकल टेक्नोलॉजी से बेर भी यहाँ पे अच्छे वाले बेर भी लगाने लगे हैं। और ये नीम, नीम तो जैसे हर घर में यहाँ पे होता है, नीम होता है, खेजड़ी भी होता है और बबूल है। तो आपको इस कहानी से याद रह जाएगा कि सर ने ये कहानी सुनाई थी, ऐसे बता रहे थे अपने बारे में, अपने खेतों के बारे में, तो आपको याद रह जाएगा और एग्जाम में ऐसा कुछ ना जाएगा तो एकदम आपके चेहरे की जो मुस्कान है वो बढ़ जाएगी। बिल्कुल बढ़नी चाहिए, चेहरे की मुस्कान बनाए रखना, एग्जाम पास में है तो बिल्कुल खुश रहना, ठीक है। इसके अलावा पर्ण रहित वृक्ष, पर्ण यानी कई बार पत्तियां नहीं होती है, गिरा देते हैं, ठीक है, पत कांटों में तब्दील हो जाती है। इसके अलावा पर्वतीय वनों की बात करें, पहाड़ी वनों की बात करें तो ऊंचाई के साथ याद रखना पर्वतीय वन बहुत ही शानदार एक डाइवर्सिटी या इकोलॉजी का क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम का एक बढ़िया एग्जाम्पल है। हमने देखा कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाते हैं तापमान कम होता है, ठीक है, वायुमंडल विरल होने लगता है, तो पेड़ पौधों की प्रजातियां भी बदलने लगती है। यदि हम नीचे वाले क्षेत्र पर बात करें तो अब आपको मिलेगी उष्णकटिबंधीय सदाबहार, अर्धसदाबहार या पर्णपाती वन। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे टुंड्रा वाली वनस्पति भी मिलेगी। तो हिमालय में क्या होता है, हिमालय में इक्वेटर से लेकर टुंड्रा तक की वनस्पति पाई जाती है। ऐसा स्टेटमेंट आ जाए तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, प्री में ऐसे स्टेटमेंट आएंगे। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं इंडिया का मैप देखने वाले हैं। अब इंडिया की यदि मैप में बात करें, देखो आपको दिख रहा होगा सर्वाधिक वनों की हमने बात की थी, कौन से, मध्य भारत में जो सर्वाधिक वन है कौन से वन है। देखो आप इस मैप को ध्यान से पढ़ना, एनसीईआरटी किताब खोलना और मैप को ध्यान से पढ़ना, मैं अभी सिखा रहा हूँ आपको पढ़ना। और एक चीज़ और है, आप में से बहुत सारे कमेंट करते हैं कि सर आपके नोट सफिशिएंट है क्या? बिल्कुल सफिशिएंट नहीं है, मैं तो ये मानूंगा बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है। मैं आपको केवल गाइड कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ कैसे नोट्स बनाने हैं, कैसे एनसीईआरटी पढ़ने का तरीका है। बाकी एनसीईआरटी मैं नहीं पढ़ाऊंगा, मेरी ज्योग्राफी अच्छा है, पढ़ाने में इंटरेस्ट भी है, मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट भी पहले ज्योग्राफी था इसलिए ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूँ। आप में से बहुत सारे ये सोच रहे हैं कि मैं सभी एनसीईआरटी पढ़ाऊंगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल नहीं पढ़ाऊंगा। मैं केवल आपको गाइड कर सकता हूँ, एक मेंटर का रोल निभा सकता हूँ, बाकी मैं टीचर नहीं हूँ यार। टीचर तो वो होता है जो मतलब बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी लेके सब सब्जेक्ट आपको पढ़ाए। तो मेरे पास न तो इतना वक्त है, मुझे भी IAS का अटैम्प्ट लेना है, तो इतना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि मैं आपसे कोई प्रॉमिस करूँगा, फॉल्स प्रॉमिस करूँगा। मुझे ऐसा लगता है कि मैं हाँ कुछ स्ट्रेटेजी का या आपको जो हेल्प कर सकता हूँ वो वीडियो हमेशा बनाता रहूँगा, ठीक है। तो मेरा तो एनसीईआरटी का ये इलेवंथ की एनसीईआरटी है, शायद अभी एक ट्वेल्थ की दो एनसीईआरटी, मानव भूगोल, मानव भूगोल हमें पढ़नी नहीं है, एक है भारत की ज्योग्राफी, जिसके कुछ चैप्टर मेंस के अंदर एग्जाम इंपॉर्टेंट है, वो चैप्टर मैं पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। बाकी इलेवंथ की आज एंड होने वाली है एनसीईआरटी, आज कल एंड हो जाएगी, ठीक है। तो आपको खुद पढ़नी है। मैं ये बोल रहा हूँ, जो एस्पिरेंट ये वीडियो सुन देख रहा है या मेरी बात सुन रहा है, मैं ये बोलूँगा दोस्त पाँच से दस बार खुद एनसीईआरटी पढ़ना, तभी मज़ा आएगा, तभी सिलेक्शन जल्दी हो जाएगा। मतलब इनका फ़र्क पड़ता है यार। आप IAS में वहाँ पे कोई भी ऐसे व्यक्ति नहीं चाहिए उनको जो रटा रटा पैटर्न करके कोचिंग का नोट्स पढ़ के वहाँ पे जा रहा है, वैसे लोग नहीं चाहिए। मेरे तीन INTERVIEW देने के बाद में एक बात तो मैंने महसूस की है कि उनको वो लोग चाहिए जो अच्छे लोग हैं, जो विचारों से अच्छे हैं, परिपक्व हैं, सही अपनी बात रख सकते हैं, मैच्योरिटी के साथ कोई काम करना जानते हैं, एक उनकी सही सोच होती है, एक एडमिनिस्ट्रेशन क्या बोलते हैं उसको, प्रशासनिक जो होती है ना एटीट्यूड होता है उसके अंदर, वो होना चाहिए। तो ये सब कैसे आएगा? जब आप खुद सेल्फ स्टडी करोगे, चीज़ों को मनन करोगे, पढ़ोगे, तब जाके ये चीज़ें डेवलप होती है। और तभी मैं बार बार बोलता हूँ अपने स्टूडेंट को कि यार कोचिंग के पीछे मत भागो, सेल्फ स्टडी करो। सेल्फ स्टडी कैसे करोगे? आजकल यदि कोचिंग भी करनी है तो यूट्यूब पर कितनी पढ़े हैं, यूट्यूब पर कितने अच्छे लोग पढ़ाते हैं आपको। वैसे लोग नहीं यार, मृणाल सर से बेस्ट कोई टीचर इंडिया में नहीं इकोनॉमिक्स का, तो आप उस कोचिंग में क्यों पैसे वेस्ट कर रहे हो? फिर आप लोग इतने भोले हैं, समझदार नहीं है। एक कोई एक टीचर कहीं यूट्यूब पे अच्छा पढ़ा देता है, उसको लगता है कि हाँ इनकी कोचिंग बढ़िया है, लाख को दो लाख रुपए दे दो उनको, तो फिर उसके झांसे में आते हैं, फिर उनको पता चलता है यार यहाँ तो कुछ नहीं था। अब यार वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाते हैं, जैसे आपको लक्ष्मीकांत से पॉलिटी पढ़नी है तो कोई टीचर पढ़ा रहा है, इससे अच्छा खुद ही पढ़ लो ना लक्ष्मीकांत से, ठीक है। जैसे आप यूट्यूब पे देखोगे लक्ष्मीकांत बहुत लोगों ने, अच्छे लोगों ने बहुत शानदार तरीके से पढ़ा रखी है, वो पढ़ लो। ज्योग्राफी आप मुंडाल सर के यूट्यूब पे जाओगे, एक मैडम मैडम है वहाँ पे, मैडम ने बहुत अच्छी पढ़ा रखी है, मैडम का IAS में भी सिलेक्शन हो चुका है, तो कितना शानदार ज्योग्राफी पढ़ा रखी है। तो ज्योग्राफी किसी से कोचिंग करनी है आपको? नहीं करनी है। एनसीईआरटी मैंने पढ़ा दी, इतनी अच्छी एनसीईआरटी पढ़ाई है, बहुत कम लोग होते हैं जो इतनी अच्छी एनसीईआरटी आपको यूट्यूब पर ऐसे फ्री में पढ़ाएंगे, अदरवाइज पाँच पाँच दस हज़ार रुपये इनके भी कोर्स, पेड कोर्स लॉन्च करते हैं एनसीईआरटी के भी। तो इन बातों को समझो। यदि आप है ना सेल्फ स्टडी कर रहे हो, गांव में रहते हो, कहीं भी रहते हो, आजकल ये बहाना नहीं है कि मैं गांव में रहता हूँ, मेरे पास संसाधन नहीं है, मेरे पास नोट्स नहीं है, मैं कहाँ से मंगाऊँ। ये रोने वाली प्रवृत्ति नहीं होनी चाहिए। IAS बनना है तो एक लीडरशिप क्वालिटी दिखाओ कि मुझे करना है, कैसे करना है, सेल्फ स्टडी करके मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, सिंपल सी बात है। हाँ, जरूरत पड़ती है काम पे, जैसे आपको मैथ रीजनिंग समझ में नहीं आती तो यूट्यूब पर आपको दो सौ पाँच सौ रुपये में कोई अच्छा कोई लॉन्च कोर्स लॉन्च मिल जाएगा, पेड कोर्स मिल जाएगा, दो सौ पाँच सौ हज़ार रुपये में खर्च करो, कोई दिक्कत नहीं। आपको लगता है ऑप्शनल सब्जेक्ट आप नहीं कर पाओगे तो उसकी पेड कोर्स ऑनलाइन खरीद खरीद लो, क्या दिक्कत है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि कोचिंग का रोल नहीं होता, रोल होता है, लेकिन कोचिंग का रोल गाइडेंस का होता है। तो गाइडेंस आजकल फ्री में उपलब्ध है, तो फिर लाख रुपए क्यों देने की आवश्यकता है? फिर दो साल क्यों आप उन पर निवेश करोगे? दो साल के बाद में आके वही काम करना पड़ेगा आपको, फिर फिर उससे वो एनसीईआरटी किताब उठानी पड़ेगी, फिर लक्ष्मीकांत उठानी पड़ेगी, स्पेक्ट्रम पढ़नी पड़ेगी, फिर से आपको खुद सेल्फ स्टडी करके टेस्ट सीरीज निकालनी पड़ेगी। तो वो काम अभी कर लो ना, शुरू से कर लो, बेस्ट है ये तरीका। मेरा अनुभव है, इतनी साल के अनुभव अनुभव की जो ये जर्नी है मेरी यूपीएससी एस्पिरेंट की, उसके अनुभव उसके आधार पर बता रहा हूँ कि कोचिंग की नीड नहीं है। विशेषकर GS के जो अपने मेंस के पाँच पेपर है निबंध को शामिल करके, इनमें तो आपको एक रुपया मतलब देने की आवश्यकता नहीं है। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको, एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। देखो एथिक्स की बात करें हम, एथिक्स के पेपर की बात करें, एथिक्स का पेपर नया लॉन्च किया था तो इन्होंने दो हज़ार तेरह में। और एथिक्स का पेपर लॉन्च क्यों किया था, उसमें सिलेबस में साफ लिखा हुआ है कि वो आपकी वो आपकी सोच देखना चाहते हैं कि आप प्रशासनिक सेवाओं के अनुकूल हो कि नहीं, आपकी वो एक एटीट्यूड आपका देखना चाहते हैं, आपकी एक ऐसी लीडरशिप क्वालिटी देखना चाहते हैं कि आप वाकई है ना सिविल सेवा में आकर अच्छा काम करना चाहते हो नहीं करना चाहते हो, ठीक है, ऐसा देखना चाहते हैं। तो ये जैसे लॉन्च किया था, तो मेरा तो अनुभव है कि मैंने तो आज एथिक्स के लिए आज तक एक जीरो रुपये भी, एक रुपया भी किसी को नहीं दिया है। एक रुपया भी एथिक्स का पेपर और निबंध के पेपर का मैं कह सकता हूँ, ऐसे राइटिंग का और एथिक्स के पेपर का कह सकता हूँ, एक रुपया किसी को नहीं दिया है, ठीक है। और अन्य पेपर के जैसे हाँ ऑप्शनल सब्जेक्ट का मैंने किया, लेकिन वो मूर्खता थी। जैसे ज्योग्राफी ऑप्शनल सब्जेक्ट की कोचिंग की, लेकिन आज ज्योग्राफी ऑप्शनल सब्जेक्ट ही नहीं रहा, मैंने छोड़ दिया। हिंदी साहित्य लिया है तो हिंदी साहित्य की सेल्फ स्टडी कर रहा हूँ, जो नोट्स है। आप ऐसे बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर हिंदी साहित्य की स्ट्रेटजी बताओ, वो करो। यार यूट्यूब पर जिन टॉपरों ने, अभी तो मैंने तो नया लिया है, लेकिन टॉपरों के जिनके तीस, तीन सौ तीस चालीस नंबर आ चुके हैं, वो लोग बोलते हैं कि यार ये पाँच किताबें हैं, ये किसी फेमस कोचिंग के नोट्स हैं, जाके मार्केट से खरीदो और पढ़ो, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पत्र देखो, फिर क्या रोना रहना रोज़ का कि आप ये बनाओ। और फिर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप देखो एक बार प्लेलिस्ट में जाके हिंदी साहित्य का मैंने एक वीडियो बना रखा है। तो एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि एथिक्स का मतलब है और <clears throat> ऐसे राइटिंग का है, ठीक है, दोनों ढाई सौ ढाई सौ मार्क्स के हैं। अब मैं एग्जाम्पल देता हूँ, मेरा एक दोस्त है, मेरे एक दोस्त नहीं हज़ारों ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने एक फेमस कोचिंग से, मतलब फेमस कोचिंग से, जैसे एथिक्स का कितना रुपये होता है, लगभग बीस से पच्चीस हज़ार रुपये उन्होंने वहाँ पे किए। ऐसे राइटिंग के उन्होंने लगभग पंद्रह हज़ार रुपये वहाँ पे पे किए, ठीक है। और आज से नहीं, मैं कितने सालों से अपने दोस्तों को देख रहा हूँ जो कोचिंग करके मतलब कर रहे हैं। अब उनके एथिक्स में स्कोर आ रहा है मतलब अस्सी नब्बे, ठीक है, अस्सी नब्बे एथिक्स में स्कोर आ रहा है। मेरा स्कोर आ रहा है एक सौ पाँच और लास्ट ईयर मेरा स्कोर था एक सौ छब्बीस, और उन दोस्तों का यही स्कोर था नब्बे सौ, बिना कोचिंग के बता रहा हूँ, बिना कोचिंग के एक सौ छब्बीस आया। ऐसे राइटिंग में उनका स्कोर आ रहा है एक सौ दस, एक सौ बीस, मेरा हमेशा ही एक सौ पैंतीस प्लस या एक सौ इकतीस प्लस रहा है, एक बार वन फिफ्टी सेवन आया। तो ये एग्जाम्पल देख लो, ये सब सेल्फ स्टडी का कमाल है, ये सब सेल्फ स्टडी का कमाल है, क्योंकि यार यूपीएससी जान लेता है कि आपके विचार कितने अच्छे हैं, परिपक्व हैं, खुद के विचार हैं, तो इनका फ़र्क पड़ता है। तो ये बात बोलता हूँ कि यार कोचिंग का रोल नहीं है। हाँ, अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि मैंने ऐसे राइटिंग और एथिक्स के वीडियो नहीं देखे हैं, मैंने यूट्यूब पर खूब फ़ायदा उठाया। यूट्यूब पर जहाँ पे मुझे लगा किसी टीचर ने दो वीडियो बना रखे हैं, पांच वीडियो बना रखे हैं ऐसे राइटिंग के, एथिक्स के, मैंने खूब फ़ायदा उठाया उनका, तो वो कोचिंग हो गई एक तरह से। तो ये चीज़ है, थोड़ा सा आप समझदार बनो, आपको मज़ा आएगा और आपके पैसे भी बचेंगे, टाइम भी बचेंगे, बाकी आपकी मर्जी है, ठीक है। तो ये मैप कैसे पढ़ना था आपको कि जैसे भारत में सर्वाधिक यहाँ पे कौन से वन है, देखो इसमें दे रखा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है, तो इनको आप लॉजिकली पढ़ो कि यार यहाँ पे हमने पढ़ा था वर्षा, देखो इसमें देखना आप, ये है पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट पे सदाबहार और सदाबहार वन है, तो यहाँ पे सर्वाधिक वर्षा होती है, सौ से दो, दो सौ सेंटीमीटर के आसपास वर्षा होती है। यहाँ पे भी पश्चिमी घाट पे नहीं, पूर्वी घाट, सॉरी क्या नाम है इनका, कोरोमंडल तट है, यहाँ पे तमिलनाडु का जो है, यहाँ पे सर्दियों में वर्षा होती है, तो यहाँ पे ये वन पाए जाते हैं, ठीक है। जहाँ पे पचास सेंटीमीटर से वर्षा कम है, देखो ये पचास सेंटीमीटर से वर्षा कम है यहाँ पे, तो यहाँ पे वन भी कैसे होंगे, मृदभित्त पादप होंगे। ये पर्वतीय क्षेत्र है तो पर्वतीय में अलग टाइप के वन होंगे। तो ऐसे इसको पढ़ना है ढंग से, रट्टा नहीं मारना है, लॉजिकली पढ़ोगे एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे सोल्व कर लोगे, अदरवाइज रट्टा मारोगे तो समझ में नहीं आएगा क्या करना है।
इसी प्रकार पर्वतीय वनों को देखना आप, पर्वतीय वन जो है दो, अपने यहाँ पे दो प्रकार के हैं, एक हिमालय वाले उत्तर पर्वतीय वन और एक प्रायद्वीपीय दक्षिण पर्वतीय वन। तो देखो इनकी तुलना करें हम दोनों दोनों की तुलना करें तो हिमालय पर्वत में क्या है, जैसे पश्चिमी हिमालय की बात करें तो सबसे नीचे क्या कौन सी वनस्पति मिलेगी, पर्णपाती और मानसूनी वन मिलेंगे। ऊपर जाएंगे उष्णकटिबंधीय वन मिलेंगे, जैसे चीड़, चेस्टनट, ओक है। और उसके ऊपर जैसे शंकुधारी वन है, देवदार है, ब्लू पाइन स्प्रूस है। ऊपर भी मतलब अल्पाइन घास भी मिल सकती है। इसके अलावा और भी वन मिलेंगे। लास्ट में क्या मिलेंगे, टुंड्रा की काई और लाइकन, और लास्ट में फिर बर्फ जमी रहती है, यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा। तो ऐसे ही इसी प्रकार प्रायद्वीपीय पठार की वनों की बात करें तो आ, मतलब 1500 से नीचे मिलेंगे आपको, 1500 मीटर की ऊंचाई से नीचे मिलेंगे उष्णकटिबंधीय उपोष्णकटिबंधीय वन। और ये वन इंपॉर्टेंट है, 1500 मीटर से अधिक ऊंचाई पर यहाँ पे शीतोष्ण कटिबंधीय सोलास वन मिलते हैं। सोलास वन नीलगिरी, अगस्त्यमलई, पालनी पहाड़ियों में मिलते हैं। और ये वृक्ष यहाँ पे मंगनोलिया, लेरेन, सिनकोना, वेटल। याद रखना दोस्तों, ये वन हाल ही में चर्चा में इसलिए है कि ये वन समाप्त हो रहे हैं, इनको कोई यहाँ पे जो डाइवर्सिटी है उसमें कोई नुकसान हो रहा है, इसलिए ये चर्चा में रहे तो ये वन आ सकते हैं, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी प्रकार पूर्वी हिमालय में भी पर्णपाती है, आर्द्र शीतोष्ण कटिबंध चीड़ है, अल्पाइन शीतोष्ण घास के मैदान है, शंकुधारी वन है, टुंड्रा वनस्पति है। तो ऐसे ये मैंने समझाने की कोशिश की, आप ऐसे पढ़ना चाहिए कि जो जो हम धरातल से ऊंचाई की ओर जाते हैं ना, जो जो धरातल से ऊंचाई की ओर जाते हैं, वनों की जो है विविधता बदलती जाती है। ठीक है, इक्वेटर से लेकर टुंड्रा तक की वनस्पति पर्वतों में मिलती है, विशेषकर हिमालय वाले पर्वतों में। ठीक है, आगे दलदली या जो वेलांचली अनूप वन जिनको बोलते हैं, दलदली होते हैं एक तरह से। ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि आर्द्र भूमियाँ दलदली क्षेत्र में, जैसे मैंग्रोव वन है, कच्छ वनस्पति है, ये कहाँ पे ज्वारी एक संकरी खाड़ियों में, पंख मैदानों में, ज्वार नद मुक्त तटीय क्षेत्रों में उगते हैं। भारत में मैंग्रोव वन का विस्तार लगभग छः हज़ार सात सौ चालीस किलोमीटर वर्ग किलोमीटर है। भारत में मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं? डेल्टा, सुंदरबन डेल्टा, अंडमान निकोबार, महानदी, गोदावरी, कृष्णा नदी डेल्टा क्षेत्र। और आप इसमें हो सके तो आप वन रिपोर्ट की जो लेटेस्ट डाटा है ना, वन रिपोर्ट हर दो साल में शायद एक बार आती है ना, फॉरेस्ट वाली रिपोर्ट 2021 में आई होगी है ना, तो ये यार नए डाटा जरूर देख लेना। यहाँ से क्वेश्चन एक क्वेश्चन बनेगा, नए डाटा देख लेना, आपको गूगल करोगे मिल जाएगा। इसके अलावा इसमें लिखा हुआ है सामाजिक वानिकी। सामाजिक वानिकी क्या होता है? सामाजिक वानिकी से तात्पर्य कि पर्यावरणीय, सामाजिक और ग्रामीण विकास में मदद करने के उद्देश्य से वनों का प्रबंधन और सुरक्षा तथा उस भूमि का वनारोपण। और राष्ट्रीय कृषि आयोग उन्नीस सौ छिहत्तर उन्यासी ने इसकी मतलब रिकमेंडेशन दिया था, जिसमें तीन टाइप के वन वनों को उगाया जाना था। शहरी वानिकी यानी शहरी में जो खाली सड़कें या ट्रेन की पटरियाँ जो पड़ी हैं, आसपास जगह पड़ी है खाली ज़मीन जहाँ पे भी लगता है, तो वहाँ पे वनों का विस्तार करना है। ग्रामीण वानिकी में सामुदायिक जो गांव में कई बार जंगल या ज़मीन जो होते हैं उनमें वन लगाने हैं। फार्म वानिकी मैंने किसानों को साथ लेके, यानी किसान ऐसे वर्क उगाए जो अपनी फसलों के साथ साथ अपनी आमदनी भी बढ़ाएं। ठीक है, आगे इसमें जैवमंडल नीचे, ये तो मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। जैवमंडल नीचे से एक क्वेश्चन इस बार आएगा, हर साल आता है, एक क्वेश्चन इस बार भी आएगा।
तो इसको ध्यान से पढ़ना। एनसीईआरटी में थोड़े पुराने डाटा है, तो आप जहाँ से भी इन्वायरमेंट का कोई टॉपिक पढ़ते हो वहाँ से पढ़ लेना। तो जैवमंडल आरक्षित क्या है, विशेषकर भौमिक व तटीय पारिस्थितिक तंत्र है जो यूनेस्को के मानव व जीवमंडल प्रोग्राम के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है, ठीक है। और भारत के अंदर इसमें बताया अठारह अठारह ही होंगे शायद, और चेक कर लेना आप। भारत में अठारह जीवमंडल नीचे परियोजना, इनमें से ग्यारह जीवमंडल नीचे को यूनेस्को द्वारा जीवमंडल नीचे मान्यता प्राप्त है। ये डाटा खुद चेक करना, ठीक है, कितने इसको यूनेस्को में शामिल किया गया है। ये, ये क्वेश्चन आ सकता है। जीवमंडल नीचे क्या है, यहाँ पे मतलब एक तरह से आप कह सकते हो जीवमंडल आरक्षित जो क्षेत्र है उसमें जीवों के संरक्षण के साथ साथ रिसर्च को और मानव को भी इसमें शामिल किया गया है। याद रखना, मानव भी इसमें शामिल है, ऐसा क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। क्यों शामिल है, आपने इसका देखा होगा, जैसे ऐसे इसका कोर एरिया होता है, बफर होता है, इसका समीपवर्ती क्षेत्र, तो यहाँ पे मानव बस्तियाँ हो सकती है, इसमें शामिल किया गया, ठीक है। सबसे पहले इसमें जैसे नीलगिरी दिया गया, यहाँ से एक क्वेश्चन आता है, कई बार आता है कि जैसे नीलगिरी वायुमंडल रिजर्व है, जो बाईस पर रिजर्व है, यहाँ पे मतलब कहाँ कहाँ पे इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई है, भारत का पहला जीवमंडल नीचे है, और ये इस नीचे में वायनाड व अन्य जीवन सुरक्षित क्षेत्र, ये क्वेश्चन आया लास्ट ईयर शायद ये क्वेश्चन आया कि जीवमंडल इसमें नीलगिरी में कौन कौन से शामिल है। वायनाड हो गया, नागरहोल, बांदीपुर, मदुमलई, नीलम्बुर का सारा वन क्षेत्र और ऊपरी नीलगिरी के पठार, साइलेंट वैली, ये क्वेश्चन आ सकता है। ये क्वेश्चन पहले भी आए हैं तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं यहाँ से, इसलिए मैंने जानबूझ के इनको शामिल किया है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, जितनी भी पहाड़ियाँ किस किस में शामिल है, कब हुआ, क्या हुआ। और दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे किस टाइप की वनस्पति और जीव पाए जाते हैं। तो यहाँ पे शुष्क व अर्धसदा पर्णपाती वन है, अर्धसदाबहार है, आर्द्र सदाबहार वन है, सोलह वन अभी देख रहे थे हम, घास के मैदान है, दलदली शामिल है। यहाँ पे दो संकटापन्न प्राणियाँ, नीलगिरी ताहर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नीलगिरी ताहर कहाँ पाया जाता है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। और शेर जैसी दुम वाला बंदर की सबसे अधिक संख्या पाई जाती है। इसके अलावा हाथी, गोर, सांबर, चित्तल यहाँ पे सर्वाधिक पाए जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हर साल एक क्वेश्चन आएगा, बार बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि इसकी सीरियसनेस आप समझो, ठीक है। और इसके अलावा हम जानते हैं नंदा देवी के अंदर किस टाइप के हैं, नंदा देवी तो ये है उत्तराखंड में, ठीक है। और चमोली, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, बागेश्वर जिलों में है। यहाँ शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय, ठीक है। यहाँ पाई जाने वाली प्रजाति सिल्वरवुड, लेटिफोली, ऑर्चिड या ऑर्किड, रोडोडेंड्रॉन शामिल है। उस जीवमंडल नीचे में कई प्रकार के वन्य जीव जैसे हिम तेंदुआ, काला भालू, भूरा भालू, कस्तूरी मृग, हिम मुर्गा, सुनहरा बाज, काला बाज। लास्ट ईयर शायद कस्तूरी मृग पूछा जा चुका है। तो यहाँ से इसलिए इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी से यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। और यहाँ से भी मैं अभी दोबारा बोल रहा हूँ कि इस बार भी इस चैप्टर से दो क्वेश्चन आएंगे पक्का, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। इसके अलावा यदि हम बात करें, देखो ये हिमालय में और क्या बता रहा है, यहाँ पे जीव तो हो गए, यहाँ ये इसका आगे यहाँ से पढ़ेंगे। यहाँ पारिस्थितिक तंत्रों को मुख्य खतरा संकटापन्न पौधों की प्रजातियों को दवा के लिए इकट्ठा करना और दावानल। दावानल क्यों है, अभी हम बात कर रहे थे।
ठीक है ना। दावानल का अभी ऊपर पड़ गया है कि उत्तराखंड या हिमालय में दावानल क्यों है, क्योंकि वहाँ पे ओक के वृक्ष की बजाय चीड़ के वन लगाए गए हैं। तो चीड़ में क्या होता है, उनकी पत्तियाँ ऐसी सूखी होती है, वो आग पकड़ने में, आग आग पकड़ने क्या आसान होती है, मतलब जल्दी से आग लग जाती है उनमें। इसके अलावा सुंदरबन की बात करें तो ये गंगा नदी डेल्टा क्षेत्र हो गया, काफ़ी लंबा चौड़ा फैला हुआ है। यहाँ पे मैंग्रोव वन है, अनूप है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे डायरेक्ट कि किस क्षेत्र में मैंग्रोव वन अनूप पाए जाते हैं। वनाश्रित द्वीप है। सुंदरबन में जीव कौन से, royal tiger Bengal, royal Bengal tiger हो गया। इसके अलावा यहाँ पे श्रिम्प मछली जो है ये पाई जाती है। लवणीय व ताज़ा जल पर्यावरणीय अनूप, यहाँ पे बाघ पानी में तैरते हैं और चित्तल भौंकने वाला मृग, बार्किंग डियर, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चैप्टर बन गया है यहाँ पे। इसके अलावा सुंदरबन के मैंग्रोव वनों में हेरिसियरा फोमीज जो बेशकीमती इमारती लकड़ी, यही आ सकता है, डायरेक्ट आ सकता है यहाँ से। इसके अलावा मन्नार की खाड़ी, <clears throat> मन्नार की खाड़ी में बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे लोकेशन भी देख लेंगे। मन्नार की खाड़ी जीवमंडल नीचे लगभग इतना क्षेत्र में फैला हुआ है। और यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है, इस जीवमंडल इक्कीस द्वीप है, इन पर अनेक ज्वार, नदमुख, पुलिन, तटीय पर्यावरण के जंगल, समुद्री घासें, प्रवाल द्वीप, याद रखना प्रवाल द्वीप हो गया, मैंग्रोव वन भी यहाँ पे हो गए, लवणीय अनूप वन हो गए, समुद्री घासें हो गई। और जीव जंतु में बात करें सबसे ज़्यादा समुद्री गाय, डुंगोंग जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये ये शाकाहारी एक मतलब प्रजाति है जो यहीं पाई जाती है। और ये क्वेश्चन आ चुका है, कितनी बार आ चुका है यार ये क्वेश्चन, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे। फिर आगे एक सारणी है कि कौन से जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ पे फैले हुए हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है, खुद होमवर्क आपके लिए खुद करोगे, खुद पढ़ोगे, क्योंकि इसमें क्या बताएंगे फैक्ट है इसमें, तो कौन सी कहाँ कहाँ है, तो आप इनको करना। बाकी एक मैप दे रखा है जिसमें अलग अलग कहाँ पे लोकेशन है इनकी, जैसे मन्नार की खाड़ी बाईस पर रिजर्व कहाँ पे, मन्नार की खाड़ी देखो यहाँ पे, अगस्त्यमलाई यहाँ पे, नीलगिरी यहाँ पे है, ठीक है, अंडमान निकोबार वाला भी है, सुंदरबन है, सिमलीपाल है, बहुत सारे जितने भी हैं सब आ गए इसमें मैप में, तो मैपिंग भी खुद भी करना। तो ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। लेसन को लाइक शेयर करते रहना। धन्यवाद।